हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my channel the chocolate sphere और मैं हूँ पोलोमी। आज संडे है। आज सुबह मैं नाश्ते में गोभी का पराठा बनाई थी और गोभी का पराठा गर्मा गर्म खाने में बहुत अच्छा लगता है और घर पे भी आज सभी हैं। इसकी प्रिपरेशन मैं सैटरडे रात को ही कर ली थी, जो कि हमको इजी रहे नाश्ते बनाने के लिए। सुबह को गोभी को पहले मैं धो ली और इस तरह से टुकड़ों में काट के कद्दूकस कर ली। बहुत थोड़े से मसाले लिए हैं, जैसे कि खड़ा जीरा जो कि गोटा जीरा है, रोस्ट किया हुआ है, लिए है वन टेबलस्पून, और धनिया का पाउडर भी वन टेबलस्पून लिए हैं और वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च लिए हैं। एक मुट्ठी धनिया का पत्ता ले लिए हैं, डंडी नहीं है इसमें, सिर्फ पत्ते को लिए हुए हैं, और दो मीडियम साइज़ के प्याज को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं, और थोड़े से अदरक है जो कि जूलियन में कटे हुए हैं, और थोड़े से मिर्च है, हरी मिर्च है जो कि टुकड़े में काट लिए हैं। अगर प्याज नहीं डालना चाहती है तो नहीं डालिए, कोई बात नहीं, इसे स्किप कर दीजिए। इसके जगह आप एकदम छोटे छोटे पतले पतले टुकड़े में कैप्सिकम को डाल लीजिए, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब सारे को एक साथ मिला के इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। याद रखिए अभी नमक नहीं डालना है, नमक एकदम लास्ट में डालेंगे, अभी नहीं डालेंगे। अभी डालने से क्या होगा कि पानी छोड़ने लगेगा। अच्छे से मैंने मिक्स कर दिए है, ये देखिए मिक्स करते करते मुझे दिखा गोभी का बड़ा बड़ा टुकड़ा है, इसे निकाल देना है, नहीं तो पराठे बनाते वक्त ये पराठे को फाड़ देगा, इसलिए इसको हटा देना है। इसमें मैं डाल दी टू टीस्पून चाट मसाला, जो कि रिकॉर्डिंग नहीं हुआ है। अब मैं डाल रही हूँ टू टीस्पून गोलकी का पाउडर, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें से कुछ पोर्शन मैं निकाल ले रही हूँ, इससे मैं दूसरा रेसिपी बनाऊंगी और ये रेसिपी अगले वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। अब मैं स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। नमक उस वक्त डालिएगा जब आपको पराठा बनाना हो, उससे पहले नहीं, नहीं तो पानी फिर छोड़ देगा इसमें से। अब इसमें मैं साढ़े तीन चम्मच मैदा मिक्स करूंगी। मैदा इसलिए मिक्स कर रही हूँ, इसमें कुछ तो पानी रहता ही है, उसे ड्राई करने के लिए मैदा मिक्स कर रही हूँ। तो पराठे जिस समय बनाएंगे उसी वक्त नमक और मैदा को इसमें मिक्स करेंगे। मैं आटा और मैदा हाफ हाफ पोर्शन में ली हूँ और उसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाल के मिक्स करके उसे सान ली। आटा को ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं सानना है और ज़्यादा हार्ड भी नहीं, मीडियम रखना है। और सानने के बाद हाफ एन आवर इसे रेस्ट के लिए छोड़ देना है। हाफ एन आवर के बाद इस तरह से मैं पेड़े के शेप में ले ली हूँ। जितना बड़ा साइज़ आपको चाहिए उस हिसाब से आप बना लीजिए। इस आटे को आप सिर्फ आटा से भी कर सकते हैं और सिर्फ मैदा से भी कर सकते हैं। मैंने दोनों मिक्स करके किया है। और इस तरह से डो को कटोरी के शेप में करके इसमें स्टफिंग को अच्छे से फिल कर देंगे और स्टफिंग को हल्के हल्के उंगली के हेल्प से दबाते हुए इस डो को बंद कर देंगे। फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसे लग रही है comment करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लग रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए और मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किए हैं तो, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए क्योंकि जब भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँगी तो तुरंत आप लोगों के पास नोटिफिकेशन आ जाएगी। इसी तरह से सारे डो में स्टफिंग को फिल कर देंगे। स्टफिंग फिल किया हुआ एक डो को ले लेंगे और आटा अच्छे से लगा देंगे दोनों तरफ। लगा के उसे थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। प्रेस करने के बाद हल्के हल्के हाथों से इसको बेल लेंगे। बेलते वक्त पराठे फटेंगे, इससे घबराना नहीं है। धीरे धीरे इसको बेलना है और थोड़ा सा ज़्यादा आटा दे के बेलना है और बेलने के बाद सारे आटे को धीरे धीरे झाड़ के उसके बाद ही तवा पे डालना है। ये देखिए किस तरह से मैं थोड़ा सा ज़्यादा आटा दे के बेल रही हूँ। तवा को हाई फ्लेम में अच्छे से गर्म कर लेना है। उसके बाद पराठे को तवा में डाल देना है। तवा को मीडियम फ्लेम में कर देना है क्योंकि ये धीरे धीरे पकेगा, क्योंकि सारे चीज़ें इसके अंदर जो स्टफिंग है सारी कच्ची है तो उसको पकाना है। तो हाई फ्लेम में अगर इसको बना देंगे तो ये ऊपर से तो क्रिस्पी हो जाएगा लेकिन अंदर पकेगा नहीं। पराठे को दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेने के बाद ही रिफाइंड डालेंगे। मैं रिफाइंड से बना रही हूँ, आप चाहे तो घी से भी बना सकते हैं। गैस के फ्लेम को medium to low, low to medium करके ही इस पराठे को बनाइएगा, बहुत ही क्रिस्पी पराठा बनेगा। इसी तरह से सारे पराठे को बना ले रहे हैं। इस पराठे को अचार, चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये पराठा ऐसे ही खाने में बहुत टेस्टी बनता है। लीजिए, सारे पराठे मेरे बन गए हैं। अब मैं अपना प्लेट लगा ली और मैं तो लूँगी सिर्फ मिर्च के अचार से ही। आप भी बनाइए, खाइए और खिलाइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।